हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे cucumber कार्विंग। देखिए, उसको बनाने के लिए हमने सबसे पहले ककड़ी को साफ कर लिया। अब हम ककड़ी के दो हिस्से करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है, मैंने उसके दो टुकड़े कर दिए। <clears throat> अब हम वो दूसरे पार्ट से पे कटे हुए पार्ट को हल्का हल्का कट करेंगे। देखिए ऐसे, एक हाफ कट, एक और हाफ कट और एक पूरा कट। देखिए, हाफ हाफ और फुल, इस तरीके से। और ये सारे कट्स एकदम पतले पतले लगने चाहिए, नहीं तो हमारी ककड़ी फोल्ड नहीं होंगी। सपोज मोटी होगी तो वो टूट जाएगी। ये देखिए, इसको आपको बीच वाले जो कट है उसको ऐसे फोल्ड करना है और लिफ्ट लिफ्ट जो रहती है हमारे उस टाइप में दिखेंगी। और आप बहुत सारे लिफ्ट जब ज्वाइन कर दोगे तब आपको उसका पूरा फ्लावर मिल जाएगा। या आप कभी फूल बना रहे हो दो चार तो उसमें ये लिफ्ट भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो अभी देखिए ये बनाया। अभी आप अच्छे से देखिए, ये पतला पतला करूँगे तो ही, ये देखो ये जो बीच का हिस्सा है इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, यस, और ये हमारे तैयार हो गई एक लीफ। ऐसी हम बहुत सारी लीफ तैयार करके रखी है मैंने। अब हम उसको अरेंज करेंगे और एक सुंदर सा सलाद के लिए डेकोरेशन तैयार करेंगे। अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। बहुत simple है और लुक में बहुत अच्छा लगता है ये। जब भी ककड़ी काटो आप प्रैक्टिस उसकी कर सकती है, वेस्ट नहीं होती है इसमें से ककड़ी, खा सकते हैं आप इसको। देखिए ये ऐसे मैंने बहुत सारे कट काटे थे, अभी इसको अरेंज कर ले रहे। और अब इसके सेंटर में हम वही टमाटर का फूल बन रखेंगे जो हमने टमाटर tutarial देखा होगा आपने, रोज़ छिलके का रोज़। मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखूंगी। ये देखिए अब ये बन गया आपका पूरा सेंटर पीस। सलाद उसके आजू बाजू में रखोगे तो बहुत सुंदर दिखेगा। ये देखिए आपका सुंदर सा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। Thank you for watching my video.